कोरोना काल के बीच धार जिले से राहत की खबर आई है, जहां SARDARPUR क्षेत्र के मोहनखेड़ा तीर्थ में गुरुकृपा आरोग्य कोविड केयर सेंटर का शुभारंभ विधि विधान से किया गया। इस अवसर पर मध्यप्रदेश के उद्योग मंत्री राज्यवर्धन सिंह दत्तीगांव मौजूद रहे।
मध्यप्रदेश सहित धार जिले में तेजी से बढ़ते कोरोना मरीजों के लिए अब अलग अलग स्थानों पर कोविड सेंटर बनाए जा रहे हैं ताकि कोरोना की चेन को तोड़ा जा सके। इसी कड़ी में शनिवार को SARDARPUR क्षेत्र के मोहनखेड़ा तीर्थ में गुरुकृपा आरोग्य कोविड केयर सेंटर का शुभारंभ किया गया। यहां पर 300 बेड लगाए गए हैं, जहां सामान्य कोरोना के लक्षण दिखने वाले मरीजों को रखा जाएगा। दादा गुरुदेव श्री राजेंद्र सूरीश्वर जी की प्रतिमा पर धार जिले के प्रभारी मंत्री राज्यवर्धन सिंह दत्तीगांव, जिला कलेक्टर आलोक सिंह ने पुष्पमाला अर्पित कर दीप प्रज्वलन कर श्री गुरुकृपा आरोग्य कोविड केयर सेंटर का शुभारंभ किया। आचार्य श्री ने दादा गुरुदेव से क्षेत्र के सभी मरीजों को शीघ्र स्वास्थ्य लाभ हेतु प्रार्थना की व उपस्थित जन समुदाय को आशीर्वाद प्रदान किया।
राजेंद्र सूरी जी गुरुदेव की कृपा है, यहाँ उनका तप रहा है और उससे मोहनखेड़ा की ख्याति भी बढ़ी है। वर्तमान हमारे गुरुदेव का भी बहुत इसमें सहयोग रहा है और समय समय पे मोहनखेड़ा हमेशा आगे आया है। जब जब भी विपदा का समय आया है, समाज को, क्षेत्र को आवश्यकता पड़ी है, तो हमेशा मोहनखेड़ा आगे आया है और मैं गुरुदेव का बहुत आभारी हूँ। उनको हमने छोटा सा आग्रह किया था, अभी आप पधारे ही थे गुजरात से, जैसे ही आप पधारे गुरुदेव गुजरात से आते ही उन्होंने मुझे फ़ोन लगाया, रात का समय था, फ़ोन लगाते ही उन्होंने चिंता व्यक्त करी कि क्षेत्र में बहुत फैल रही है। इन्होंने बाकी भी मुझसे चर्चा करी इंजेक्शन के बारे में, ऑक्सीजन के बारे में। उन्होंने मुझसे आगे होकर कहा कि जो भी आवश्यकता हो मुझसे ऑक्सीजन के लिए, इंजेक्शन्स के लिए, जहाँ भी कहीं पैसे की भी कमी पड़े तो मैं आपका बहुत आभारी हूँ। और हमने फिर कलेक्टर साहब ने, हमने सब जिलाध्यक्ष जी ने हमने मिलकर तय करा कि आपके सहयोग से हमें बहुत मदद मिलेगी। तो आज हम सब यहाँ पे हैं और पूरी व्यवस्था हम लोगों ने देखी है, अच्छी व्यवस्था है, बहुत अच्छी व्यवस्था है। गुरुदेव उसको और अच्छा बना रहे हैं। यहाँ पे एयर कूल्ड व्यवस्था कर रहे हैं, भोजन की पूरी व्यवस्था कर रहे हैं और लेडीज़ का सेक्शन अलग है, जेंट्स का सेक्शन अलग है, बच्चों का सेक्शन अलग है। स्टाफ नर्सेज करीब 25 की हमने अभी व्यवस्था करी है और व्यवस्था हो रही है। तो मेरे ख्याल से बहुत राहत मिलेगी हमें व्यवस्थाओं में धार जिले में। और आने वाले समय में मुझे पूरा विश्वास है कि हम सब मिल के कोरोना से लड़ेंगे और अवश्य हम लोग विजय प्राप्त करेंगे।
ऑक्सीजन में मोहनखेड़ा तीर्थ स्थल मानव सेवा होता है, क्या कहना चाहेंगे?
पीड़ित मानवता की सेवा करने का हमारे यहाँ पर एक संकल्प होता है गुरुदेव की पूर्णिमा पर जब जब भी कोई आपदा का ऐसा विषय आता है उससे को हम कभी चूकते नहीं है। और कोविड के वर्तमान दौर के अंदर ये हमें बहुत अच्छा महसूस हुआ कि प्रशासन ने माननीय मंत्री जी महोदय जी के निर्देशों पर यहाँ पर कोविड सेंटर बनाने के लिए जगह का चयन किया। हमारे ट्रस्ट की ओर से भी सारी व्यवस्थाएं, भोजन पानी आदि की, ठहरने की आवास व्यवस्था आदि दी जा रही है और आज इसका उद्घाटन अभी हुआ है, ओपनिंग, और मरीज आना शुरू होंगे, जैसे जैसे संख्या बढ़ती जाएगी।
इस अवसर पर जिला स्वास्थ्य एवं मुख्य चिकित्सा अधिकारी doctor Jitendra Chaudhary, doctor ML Jain, BMO doctor Sheila Mujalda, अनुविभागीय अधिकारी सहित गणमान्य नागरिक मौजूद रहे। SARDARPUR से बालू सिंह बारिया की रिपोर्ट।